Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. और ये है आपके Magnet Brains की क्लास 11th और class 12th की पूरी की पूरी ह्यूमैनिटीज की टीम, जो कि आप लोगों के लिए जोरों शोरों से मेहनत कर रही है कि आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएं। आपको Magnet Brains में ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम के हिस्ट्री हो, सोशियोलॉजी हो, legal studies, political science, geography, economics, ये सारे सब्जेक्ट्स आपको Magnet Brains पर ही मिलेंगे। सो, सारी चीज़ों को आप लोग डिटेल में पढ़िए और एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स लेके आइए, हमारा नाम रोशन कीजिए। सो, आज के वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम लोग बात करेंगे Communalism, Secularism और Democracy के बारे में बात करेंगे। अब तक हमने बहुत सारे इश्यूज के बारे में ऑलरेडी बात कर लिया था। जैसे हमने बात किया था कि जो कांग्रेस की जो हेजेमनी है वो कहीं ना कहीं 1989 में एक बार चैलेंज हुई थी। जो कांग्रेस सिस्टम जो चलते आ रहा था उसको कहीं ना कहीं चैलेंज देखने को हमें मिला था। और 1989 से लेके 2014 तक पूरी की पूरी हम देखें तो एक गठबंधन की सरकारें चलती रही है, कोएलिशन गवर्नमेंट चलती रही है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को 1989 के बाद में पूरी पूर्ण बहुमत नहीं मिली है, पूरी मेजॉरिटी नहीं मिली है। 2014 में बीजेपी को मेजॉरिटी मिली थी और उन्होंने फिर अपनी सरकार बनाई थी, उनको फुल मेजॉरिटी मिली थी। बाकी इससे पहले सब गठबंधन की सरकार चल रही थी। और गठबंधन की सरकार में हम लोग ये देख रहे थे कि कास्ट फैक्टर, रिलीजन फैक्टर, जो रीजनल फैक्टर्स हैं वो भी नेशनल मुद्दा बन रहे थे कहीं ना कहीं पे। उसके बाद में हमने बात किया था जब मंडल कमीशन की रिपोर्ट इंप्लीमेंट की गई 1990s में, तो पूरे देश में कैसा माहौल था, दंगे वगैरह हो रहे थे, कास्ट के नाम पे लोगों को एक तरीके से वोट मांग रही थी पॉलिटिकल पार्टीज। और कहीं ना कहीं कास्ट आपको पता है कि हमारे इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो, कैसे कास्ट को इन्फ्लुएंस करके पॉलिटिकल पार्टीज ने अपनी रोटियां सीखी है उसके बारे में मैंने आपको बताया है। और ये रिजर्वेशन का जो 27% जो हम लोग रिजर्वेशन के बारे में बात करते हैं, ये मंडल कमीशन की रिपोर्ट के आधार पे ये हुआ था। और इसके हमने कॉम्पिटिटिव के पर्सपेक्टिव से कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं ये भी हम डील कर चुके हैं। अब इस वीडियो में बेसिकली हम लोग बात करेंगे रिलीजन के बारे में, ठीक है। हम लोग बात करेंगे Secularism के बारे में, और ये जो रिलीजन है ये हमारी Democracy को कैसे इन्फ्लुएंस करता है, हम इसके बारे में बात करेंगे कि ये हमारी Democracy को कैसे इन्फ्लुएंस कर रहा है। जब इंडिया का पार्टीशन हुआ, जब पाकिस्तान बना, ठीक है, तो उसमें रिलीजन का बहुत इंपॉर्टेंट एक रोल था, ठीक। और इंडिया ने जब जब हमारा देश, मतलब जब हम लोग आज़ाद हुए थे, तब हमारे जो लीडर्स थे तब उन्होंने बोला था कि इंडिया में सारे रिलीजन को हम लोग मानेंगे, मतलब सभी लोगों को अपने रिलीजन फॉलो कर सकते हैं, किसी के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है और स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होगा, सरकार का कोई रिलीजन नहीं है, सरकार सभी रिलीजन को रिस्पेक्ट करेगी, बाकी सरकार का कोई रिलीजन नहीं है, स्टेट का कोई रिलीजन नहीं है, इंडिया का कोई रिलीजन नहीं है। इंडिया के जो भी लोगों का रिलीजन है वो अपने रिलीजन को बिल्कुल फॉलो करे, उसमें हम कोई पाबंदी नहीं अपनाएंगे। इंडिया ने एक सेक्युलर कैरेक्टर अपनाया है। इंडिया ने एक सारे रिलीजन को, मतलब ऐसा कहते हैं ना, दोनों बाहें खोल के कि सारे लोग यहीं पे रह जाओ, यहाँ पे आपको पूर्ण आज़ादी रहेगी अपने रिलीजियस मैटर को लेके, वो आपका प्राइवेट मैटर है, आपको जो करना है, आपको जैसे करना है, आप आज़ाद हैं उसके लिए। ये इंडिया के प्रिंसिपल्स थे। ये इंडिया जब आज़ाद हुआ था तो हम इस प्रिंसिपल के साथ में हम लोग आगे बढ़े थे। बाकी पाकिस्तान की क्या हालत है ये आप आज भी देख सकते हैं कि वहाँ पे जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके साथ में क्या होता है, और उस टाइम पे पार्टीशन के टाइम पे जो लीडर्स थे, जो उनके वो थे, वो उन्होंने क्या बोला क्या नहीं बोला, ये सारी चीज़ें आपको हिस्ट्री में पहले से ही पता है। अब हम बात करेंगे कि ये जो रिलीजन है, ये रिलीजन नाइनटीन एटीज़, नाइनटीन नाइन्टीज़ के दौरान ये रिलीजन हमारी पॉलिटिकल पार्टी में कैसे आ गया। इनिशियली हम लोग देखें तो रिलीजन की इतनी बात नहीं होती थी। भारत के जब आज़ादी मिली थी तब इतना ज़्यादा रिलीजन नहीं था, लेकिन हम देखते हैं नाइनटीन सेवेंटीज़ के आसपास से धीरे-धीरे इसकी शुरुआत होती है और आज तक रिलीजन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, पॉलिटिकल पार्टीज उसे यूज करती है, वोट मांग, वोट मांगना होता है तब। क्लियर है, ये चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। The other long-term development during this, this, during this period was the rise of politics based on religious identity, leading to a debate about secularism in democracy. अब जब पॉलिटिकल पार्टी रिलीजन को लेके आती है तो सवाल ये उठता है कि क्या इंडिया का सेक्युलर कैरेक्टर है या नहीं है, क्या इंडिया में सारे रिलीजन को रिस्पेक्ट है या नहीं है, क्या इंडिया में सारे रिलीजन के लोग अच्छे से रह पा रहे हैं या नहीं रह पा रहे हैं। In the aftermath of the emergency, the Bharatiya Jan Sangh has merged with the Janata Party. After the fall of Janata Party and its breakup, the supporter of erstwhile Jan Sangh formed the Bharatiya Janata Party BJP in 1980. अब यहाँ पे एंट्री होगी बीजेपी की। पहले आपको पता है कि इमरजेंसी के बाद में भारतीय जनसंघ और जनसंघ दोनों मर्ज हो गए थे। फिर बाद में जब जनसंघ एक तरीके से हम कहें कि जब जनसंघ का, अ, कोलैप्स हो गया था, जनसंघ जब ब्रेक हो गया था एक तरीके से, तो जो उसके अच्छे खासे सपोर्टर थे उन्होंने एक अपनी पॉलिटिकल पार्टी बना ली, that is Bharatiya Janata Party. तो जनसंघ का, जनसंघ से निकली है कौन सी, भारतीय जनता पार्टी निकली है 1980 में। क्लियर, ये चीज आपको समझ में आ गया। आपको बस बीजेपी का भी यहाँ पे ओरिजिन समझ में आ गया कि बीजेपी का ओरिजिन कहाँ पे, ये आपको यहाँ पे समझ में आ गया है। Initially the BJP adopted a broader political platform than that of Jansangh.
It embraced Gandhian ideology as its ideology. अब जब कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज आती हैं तो आपको ये जानना होगा कि पॉलिटिकल पार्टीज अपने आइडियोलॉजीज के माध्यम से लोगों को मोबिलाइज करती है। वो अपनी आइडियोलॉजीज लोगों के सामने रखती है और लोग उनकी आइडियोलॉजीज के बेसिस पे उन्हें वोट देते हैं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे आपके समाज में कोई भी, मतलब आपके स्टेट में कोई भी रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज हो, ठीक है, हम उनकी आइडियोलॉजीज को देख के वोट करते हैं। इनकी आइडियोलॉजी क्या है डेवलपमेंट को लेके, इनकी आइडियोलॉजी क्या है कास्ट को लेके, इनकी आइडियोलॉजी क्या है रिलीजन को लेके। हर एक आइडियोलॉजी होती है, डेवलपमेंट की भी आइडियोलॉजी होती है। डेवलपमेंट भी किस तरीके से किया जाए, क्या डेवलपमेंट सोशलिज्म के माध्यम से होगा, क्या डेवलपमेंट कैपिटलिज्म के माध्यम से होगा। तो हर पॉलिटिकल पार्टीज अपनी एक आइडियोलॉजी के साथ में चुनाव में उतरती है और लोग उस आइडियोलॉजी के बेसिस पे वोट देते हैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को। हर चीज की आइडियोलॉजी होती है and political science is all about ideologies. ये जो पॉलिटिकल पार्टीज भी और ये जो पॉलिटिक्स भी है, politics is all about ideologies. Clear है? अब बीजेपी आ तो गई, तो बीजेपी की आइडियोलॉजी क्या थी, हम उसकी आइडियोलॉजी पे यहाँ पे फोकस करेंगे। अगर हम स्टार्टिंग में देखें तो बीजेपी ने गांधीयन सोशलिज्म को अपनाया था एज एन आइडियोलॉजी। स्वदेशी की बात करना, मतलब डेवलप डेमोक्रेसी की बात करना, पंचायत वगैरह की बात करना, ग्रास रूट लेवल पे पावर होनी चाहिए, सारी चीजों को उन्होंने अपनाया। अब जब उन्होंने इस आइडियोलॉजी को अपनाया तो वो इस आइडियोलॉजी के साथ में लोगों के, वो इस आइडियोलॉजी को लेके लोगों के सामने चुनाव के लिए गए कि हम इस आइडियोलॉजी को लेके जा रहे हैं, लोग हमें वोट करेंगे, हम जीतेंगे, हम सत्ता में आएंगे। वो इस आइडियोलॉजी के साथ में लोगों के सामने गए भैया। अब जब वो लोगों के सामने गए तो उन्होंने देखा कि उन्हें इतने अच्छे रिजल्ट नहीं मिल पा रहे हैं। उन्होंने 1980s में देखा, 1984 में देखा कि हमारे रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे। अब जब बीजेपी ने देखा कि उनके रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे Gandhian socialism as an ideology रख के, तो उन्होंने शिफ्ट करने की कोशिश की, क्योंकि अल्टीमेटली कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ढोल नगाड़े बजाने तो नहीं आई, सबको पावर चाहिए, पावर का खेल ही ऐसा है, हर इंसान को पावर चाहिए होती है, ठीक है। सो वो इस आइडियोलॉजी के साथ में जब उतरे तो उन्होंने लगा कि अपने पास तो कुछ हाथ नहीं आ रहा है, हम क्या करें, मतलब कुछ समझ नहीं आ रहा। तो बीजेपी ने फिर अपनी आइडियोलॉजी थोड़ी सी चेंज करना शुरू करी 1984 के बाद से। After 1986 the party began to emphasize the Hindu nationalist element in its ideology. The BJP pursued the politics of Hindutva and adopted the strategy of mobilizing the Hindus. अब 1986 के बाद में बीजेपी ने हिंदू नेशनलिज्म वाली आइडियोलॉजी अपनाई, उन्होंने हिंदुत्व वाली पॉलिटिक्स, हिंदुत्व वाली आइडियोलॉजी को अपनाया और इस तरीके से वो लोगों को मोबिलाइज करने लग गए। मोबिलाइज इन द सेंस, इस तरीके से वो लोगों को अपने, अपने से जोड़ने लग गए, अपने से कनेक्ट करने लग गए, वो हिंदू नेशनलिज्म की बात करने लग गए। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इनिशियली जो बीजेपी की आइडियोलॉजी थी वो गांधीयन सोशलिज्म थी, लेकिन उसके बाद से हिंदू नेशनलिज्म, हिंदुत्व के टुवर्ड्स उनकी आइडियोलॉजी आगे बढ़ती है। क्लियर? ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई।
अब हम थोड़ा सा समझते हैं कि हिंदुत्व है क्या। अब देखो, अगर ऐसे हम हिंदुत्व की डेफिनेशन में जाएं, हिंदुत्व क्या है, तो जो वीर सावरकर हैं उन्होंने क्या किया है, उन्होंने इनका ये वाला कॉन्सेप्ट दिया है हिंदुत्व का। तो हमें वीर सावरकर की फिलॉसफी में नहीं जाना है। वो फिलॉसफी में अगर आप political science से ऑनर्स करते हैं ट्वेल्थ के बाद में तो बिल्कुल आप उसको पढ़ेंगे। अभी आपको सिर्फ class 12th लेवल पे हिंदुत्व का मतलब समझना है, इसकी एक डिटेल अंडरस्टैंडिंग है apart from your book. So आपको उस आइडियोलॉजिकल स्पेयर में नहीं जाना, आपको उसमें पूरे में नहीं जाना कि हिंदुत्व क्या था वीर सावरकर का, ये नहीं जाना है। आपको बस छोटा सा एक ब्रीफ जानना है कि क्या था। डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको अभी class 12th लेवल पे जानने की कोई जरूरत नहीं है। क्लियर है? Hindutva literally means Hinduism and was defined by the originator Veer Savarkar, V D Savarkar, ठीक है, विनायक दामोदर सावरकर, ठीक है। अब हिंदुत्व का ओरिजिन कहाँ है? हिंदुत्व का, हिंदुत्व का ओरिजिन है यहाँ पे वीर सावरकर के पास में, ठीक है। ये थे, इन्होंने हिंदुत्व का कॉन्सेप्ट दिया, इन्होंने हिंदुत्व की आइडियोलॉजी दी। अब देखो, जब अंग्रेज हमारे ऊपर रूल कर रहे थे तो सब लोग अपनी अपनी आइडियोलॉजीज दे रहे थे, ठीक है, और सबका अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। मैंने पहले भी बोला है कि हर इंसान का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है और हर इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू को हम सही भी साबित कर सकते हैं और गलत भी साबित कर सकते हैं। कांग्रेस पार्टी के भी पॉइंट ऑफ व्यू को आप सही भी साबित कर दोगे, गलत भी कर दोगे। बीजेपी के भी पॉइंट ऑफ व्यू को हम सही भी कर सकते हैं, गलत भी कर सकते हैं। So political science is all about debates. यहाँ पे डिबेट्स होते हैं, यहाँ पे अलग-अलग ओपिनियंस होते हैं, यहाँ पे अलग-अलग पर्सपेक्टिव होते हैं। जब हम लोग इंडियन नेशनल मूवमेंट पढ़ते हैं, आपने इंडियन नेशनल मूवमेंट पढ़ा होगा तो हर इंसान की अलग-अलग फिलॉसफी थी। अब किसी की फिलॉसफी हो सकता है हमें सही नहीं लगे, लेकिन उनके अकॉर्डिंग सही होगी, ठीक है। सो यहाँ पे आपको, अब आप एक ह्यूमैनिटी स्टूडेंट हो, आप सोशियोलॉजी में भी पढ़ोगे, कास्ट वगैरह ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, सो आपको डिबेट के लिए हमेशा ओपन रहना पड़ेगा, ठीक है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि नहीं नहीं ये तो गलत था, नहीं, ऐसा नहीं करना है आपको हमेशा। मतलब अगर आप political science के स्टूडेंट्स हैं तो आपको हमेशा डिबेट के लिए ओपन रहना पड़ेगा, आपको क्रिटिसिज्म भी सुनना पड़ेगा, आपको पॉइंट ऑफ व्यू भी सुनने होंगे, आपको अपने भी तर्क वितर्क देने होंगे, ठीक है। तभी आप ह्यूमैनिटीज़ के एकदम असली हीरो कहलाओगे, ठीक। आप ऐसा नहीं सोच सकते कि मेरा तो ये ओपिनियन है, मैं वो सामने वाले का ओपिनियन जानूंगा ही नहीं। सामने वाले का ओपिनियन भी आपको जानना होगा और इसीलिए political science में मज़े आते हैं, क्योंकि अलग-अलग लोगों की अलग-अलग हमें पॉइंट ऑफ व्यू जानने को मिलते हैं और सबके पॉइंट ऑफ व्यू कहीं ना कहीं सही भी होते हैं और सभी के कहीं ना कहीं गलत भी होते हैं। क्लियर है? सो, हिंदुत्व का हमने देखा कि ये विनायक दामोदर सावरकर ने ये आइडियोलॉजी दी, इन्होंने ये हिंदुत्व का कॉन्सेप्ट दिया उन्होंने, ठीक है।
It basically means that to be a member of Indian nation, everyone must not only accept India as their fatherland, that is Pitribhumi, but also as holy land, that is Punyabhumi. अब यहाँ पे जब वीर सावरकर जब उनसे पूछा गया कि आप हिंदुत्व की आइडियोलॉजी को कैसे एक्सप्लेन करोगे, हु इज हिंदू, ठीक है, अब इनसे ये सवाल पूछा जाएगा कि आपने हिंदुत्व की आइडियोलॉजी दे दी तो आपके अकॉर्डिंग हिंदू कौन है, हु इज हिंदू। तो ये बोलते हैं कि कोई, वो कोई भी इंसान, यहाँ पे रिलीजन नहीं, वो कोई भी इंसान जो कि इंडिया को अपनी पितृभूमि, जो कि इंडिया को अपना पिता का सब फादर्स लैंड समझता है और पुण्य भूमि, ठीक है, जिसका, जिसके की पुण्य भूमि यहाँ पे, जिसका कि होली लैंड, जो इंडिया को पूछता है, जिसके कि इंडिया में भगवान है, वो है हिंदू, ठीक है। कोई भी इंसान इररिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन, जिसके एंसेस्टर्स वगैरह सब इंडिया से बिलोंग कर रहे हैं, जो कि इंडिया को अपना फादरलैंड समझता है और साथ ही साथ जो कि इंडिया में जिसका होली लैंड हो वो है हिंदू, ठीक है। जहाँ जहाँ पे इंडिया का, जहाँ जिन लोगों का इंडिया में होली लैंड हो, जहाँ पे लोग पूजा प्रार्थना कर रहे हैं, वो है हिंदू। तो उन्होंने हिंदू की डेफिनेशन थोड़ी सी ऐसे ब्रॉडन दी है और अभी आपको इतना ही जानना है, इसकी डिटेल में अभी आपको नहीं जानना है। सो, इन्होंने क्या बताया, इन्होंने हिंदुत्व हिंदुत्व को कैसे डिफाइन किया कि कोई भी इंसान जो कि इंडिया को अपना fatherland as well as India में अपना होली लैंड है तो वो हो गया हिंदू। क्लियर? इतना आपको यहाँ पे समझ में आ गया। अभी ब्रीफ के लिए आपको इतना ही जानना है। Believers of Hindutva argue that a strong nation can be built only on the basis of strong and united culture. They also believe that in case of India, the Hindu culture alone can prove this base. अब जो हिंदुत्व के जो सपोर्टर्स थे उन्होंने बोला कि अगर हमें नेशनलिज्म को बिल्ड करना है, स्ट्रॉन्ग नेशन को बिल्ड करना है, तो हमें कल्चर के बेसिस पे हम बना सकते हैं। आपने यूरोप में देखा होगा वहाँ नेशनलिज्म लैंग्वेज के बेसिस पे आया, कल्चर, इन सब के बेसिस पे वहाँ नेशनलिज्म था। हमारे यहाँ थोड़ा सा पर्सपेक्टिव उल्टा था, हमें अंग्रेज़ों को भगाना था इसलिए सारे लोग यूनाइट हुए। हमारे यहाँ थोड़ा सा पर्पस वैसा था, लेकिन कुछ कुछ ऐसा भी थे, मतलब कुछ कुछ पॉइंट ऑफ व्यू ऐसे भी आ रहे थे कि नहीं, अगर हमें इंडिया को एक स्ट्रॉन्ग नेशन बनाना है तो ये एक जैसे कल्चर के लोगों को साथ में लाके हम बना सकते हैं, यहाँ बना सकते हैं, ठीक है। सो एक ये पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे निकल रहा था। They also believe that in case of India the Hindu culture alone can prove this. और उनको लगता था कि इंडिया में ये जो हिंदुत्व वाली आइडियोलॉजीज है, क्योंकि यहाँ हिंदू ज़्यादा हैं, ठीक है, सो ये आइडियोलॉजी काम करेगी यहाँ के सारे लोगों को यूनाइट करने के लिए और यहाँ पे नेशनलिज्म की बात करने के लिए ये आइडियोलॉजी काम करेगी। क्लियर है? इतना आपको समझ में आ गया। अब अब तक हमने क्या पढ़ा है, अब तक एक इसका मैं क्विक समराइज कर देता हूं। जो आपको क्रक्स निकालना है वो क्रक्स अभी के लिए आपको ये निकालना है कि बीजेपी आई 1980s में। बीजेपी जब 1980s में आई तो बीजेपी की इनिशियली जो आइडियोलॉजी थी, आइडियोलॉजी थी वो आइडियोलॉजी थी गांधीयन सोशलिज्म को लेके।
गांधीयन सोशलिज्म की आइडियोलॉजी के साथ में ये लोग चुनाव में आए थे, लेकिन इनको अच्छी खासी सक्सेस नहीं मिली। तो ये फिर किस पे शिफ्ट हो गए? ये आइडियोलॉजी अब जो बीजेपी है वो हिंदुत्व पे जाके शिफ्ट हो गई, ठीक है, हिंदुत्व पे जाके शिफ्ट हो गई। ये आपको ध्यान रखना है, ये है बीजेपी की अभी आइडियोलॉजी, ठीक है, ये है आइडियोलॉजी। क्लियर, समझ में आ गया? अभी आपको इतना ध्यान रखना है क्योंकि अब हम दूसरी दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज और अब क्या-क्या हुआ था ये सारी चीज़ों को भी ध्यान रखना है, और आपको ईयर्स ध्यान रखना है कि हम कौन से ईयर में कौन सी चीज़ें के बारे में बात कर रहे हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। समझ में आ गया? अब यहाँ पे two development around 1986 became central to the politics of BJP as Hindutva party. अब यहाँ पे कुछ दो डेवलपमेंट ऐसे हुए जिसको कि मतलब बीजेपी मतलब जिसने कि प्रूफ कर दिया कि बीजेपी एक हिंदुत्व पार्टी है, या फिर ऐसा प्रूफ नहीं कहें तो हम ऐसा कह सकते हैं कि 1986 के आसपास कुछ ऐसे दो इंसिडेंट हुए, उन दो इंसिडेंट से लोगों के मन में ये छवि बन गई, लोगों के मन में ये छवि बन गई कि बीजेपी एक हिंदुत्व पार्टी है, ठीक है। अब वो दो इंसिडेंट्स कौन-कौन से हैं वो हमें समझना होगा। The first was the Shah Bano case in 1985. In this, a 62-year-old divorced Muslim woman had filed a case for maintenance from her former husband. The Supreme Court ruled in her favor. The Orthodox Muslims saw the Supreme Court's order as an interference in the Muslim personal law. अब यहाँ पे क्या होता है, शाहबानो केस एक बहुत ही फेमस केस है, आपने कई बार ये नाम तो सुना होगा, न्यूज़पेपर में भी आपने कई बार ये चीज़ें देखी होगी। अब शाहबानो केस में क्या होता है, एक 62 ईयर ओल्ड एक डिवोर्स मुस्लिम वुमेन रहती है जो कि अपने जो पति था जो जिसने कि उसको तलाक दे दिया, सो उन्होंने तो उसने क्या बोला कि मुझे मेंटेनेंस चाहिए, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया। अब सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट है वो शाहबानो के फेवर में दे दिया कि नहीं भैया मेंटेनेंस तो मिलना चाहिए। अब इसको लेके जो एकदम ऑर्थोडॉक्स, जो एकदम पुराने ज़माने के जो लोग होते हैं, ठीक है, उन्होंने एक तरीके से ये बोला कि नहीं ये सुप्रीम कोर्ट गलत कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट गलत ऐसा कर रहा है कि ये हमारा मुस्लिम पर्सनल लॉ से रिलेटेड ये चीज़ें हैं और इसमें सुप्रीम कोर्ट इंटरफेयर ना करे तो सही है। जो ट्रिपल तलाक वाली जो बात है, जो ट्रिपल तलाक जो आपने सुना होगा, अब तो नहीं है इंडिया में, लेकिन जो ट्रिपल तलाक जो आप सुनते आए हैं वो कहीं ना कहीं उसका ओरिजिनेशन इस शाहबानो केस में, जो डिबेट है जो ट्रिपल तलाक की, उसकी डिबेट कहीं यहीं से शुरू हुई है, शाहबानो केस से ही स्टार्ट हुई है, ठीक। तो यहाँ से ये जो ट्रिपल तलाक वाली डिबेट है वो स्टार्ट हुई। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट है वो शाहबानो के फेवर में दे दिया, लेकिन ये जो मुस्लिम पर्सनल लॉज हैं, जो कुछ ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम्स थे, उन्होंने बोला कि नहीं ये गलत है, सुप्रीम कोर्ट हमारे मुस्लिम पर्सनल लॉ में इंटरफेयर ना करें, उनको कितना देना है महिलाओं को, कितना मतलब कितना उन्हें वो देना है एक तरीके से मेंटेनेंस, कितना नहीं देना है, तलाक दे दिया नहीं दिया, तीन बार तलाक बोल के दिया, आप इस सब में ना पड़े, ये मुस्लिम पर्सनल लॉ है, इसके हिसाब से हमारे रिलीजन की चीज़ें गवर्न हो रही है, आपको कोई अधिकार नहीं है। ये कुछ लोगों का उस समय कहना था।
On the demand of some Muslim leaders, the government passed the Muslim Women Protection of Rights on Divorce Act 1986 that nullified the Supreme Court judgment. This action of government was opposed by many women organizations, many Muslims group and most of the intellectuals. The BJP criticized this action of Congress government as an unnecessary concession and appeasement to the minority politics. अब उस समय तो भैया कांग्रेस की सरकार थी, अब वहां पे बहुत ज्यादा विरोध होने लग गया। जब सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट सुनाया कि शाहबानो को मेंटेनेंस मिलना चाहिए और ये जो भी हुआ शाहबानो के साथ में गलत हुआ। अब जब सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट सुनाया तो ये जो ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम थे इन्होंने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट को क्रिटिसाइज किया, इन्होंने बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट किया, इन्होंने बहुत ज्यादा सरकार पे दबाव बनाया। अब उस समय थी कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस की सरकार सोचे भैया क्या करना, प्रोटेस्ट है, लोगों का दबाव है, मुस्लिम समाज का दबाव है, अब हम क्या करें। तो कांग्रेस सरकार ने क्या किया कि पार्लियामेंट में कानून पास कर दिया और उस कानून से जो सुप्रीम कोर्ट ने शाहबानो के फेवर में जो जजमेंट दिया था उस जजमेंट को पलट दिया। ठीक है, पार्लियामेंट ने कानून बना दिया और ये जजमेंट नलीफाई हो गया, ये जजमेंट को पूरा का पूरा पलट दिया। अब जब जजमेंट को पलट दिया तो बहुत सारे, बहुत सारी फिर मुस्लिम्स वुमेन की जो ऑर्गेनाइजेशंस थी, जो मुस्लिम वुमेन्स थी, वो प्रोटेस्ट करने लग गई कि ये जजमेंट जो था ये हमारे फेवर में था और इसको कांग्रेस सरकार ने पलट दिया। साथ ही साथ बीजेपी क्रिटिसाइज करने लग गई कि जब सुप्रीम कोर्ट ने शाहबानो केस में जजमेंट दे दिया तो कांग्रेस सरकार को क्यों उस जजमेंट को पलटना पड़ा। यहाँ पे जो कांग्रेस है वो माइनॉरिटी पॉलिटिक्स खेल रही है, जो कांग्रेस है वो माइनॉरिटीज को अपीज करने की कोशिश कर रही है, उनके ऊपर कुछ मुस्लिम समुदाय के लोगों ने कुछ दबाव बनाया तो कांग्रेस ने उनके फेवर में वो जज, उस जजमेंट को पलट के उनके फेवर में कानून वैसा बना दिया। तो यहाँ पे बीजेपी ने क्रिटिसाइज किया कि जो कांग्रेस है वो माइनॉरिटी के फेवर में खेल रही है और हम जो है हम हिंदुत्व के फेवर में। तो यहाँ पे हमें दो आइडियोलॉजी देखने को मिलती है, यहाँ पे हमें दो चीजें देखने को मिलती है। यहाँ पे अगर अब हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस में चीजें कैसे चल रही थी, कांग्रेस में अगर हम इस इंसिडेंट्स के बाद में देखें तो कांग्रेस में यहाँ चल रहा था माइनॉरिटी पॉलिटिक्स, ये लोग खेल रहे थे। ठीक है, माइनॉरिटी पॉलिटिक्स, माइनॉरिटी पॉलिटिक्स यहाँ पे चल रही थी। ठीक है, तो एक तरीके से यहाँ पे ये वर्सेस वाले सिचुएशन हो गई, हिंदुत्व वर्सेस माइनॉरिटी पॉलिटिक्स, ऐसी सिचुएशन कुछ ऐसी चलने लग गई यहाँ पे। ये जो दो जो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज बाद में उभरी तो इनकी आइडियोलॉजीज में हम देखने लग गए कि कंप्लीटली डिफरेंट चीजें हैं। मैं फिर से रिपीट करूंगा, कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज, मतलब हर पॉलिटिकल पार्टी को अपनी रोटी सेकनी होती है, बीजेपी को अपनी सेकनी, कांग्रेस को अपनी सेकनी, हर पॉलिटिकल पार्टी का काम यही होता। अब डेवलपमेंट कांग्रेस भी कर रही, डेवलपमेंट बीजेपी भी कर रही, मतलब मैं डेवलपमेंट को इग्नोर नहीं कर रहा हूं, मैं आइडियोलॉजीज की बात कर रहा हूं। हर इंसान अपना स्वार्थ देखता है ना, कल को आपके सामने कुछ हुआ तो आप पहले अपना स्वार्थ देखोगे, बाद में दूसरे का स्वार्थ देखोगे।
Same is the case with the political party, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो तृणमूल कांग्रेस हो, चाहे कोई भी रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज हो, डीएमके, एआईए, डीएमके, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो पहले अपना स्वार्थ देखेगी, वो पहले ये देखेगी कि हम पावर में कैसे आए। इसलिए आप एक चीज को यहाँ पे समझ जाओ, थोड़े से लॉजिकल ह्यूमन बीइंग बनो, थोड़े से रैशनल बीइंग बनो। हम लोग क्या होते हैं, हम लोग यूजली किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से एकदम बहुत ज्यादा चिपक से जाते हैं, ओ ये तो मेरी फेवरेट पॉलिटिकल पार्टी है, उसके बारे में ऐसा क्यों बोला, नहीं मैं सुन नहीं सकता। ऐसा नहीं है। मैंने आपको क्या बोला, political science is all about debates. कई बार जो चीज़ आपको नहीं सुन सकते वो भी आपको सुनना होगा। और मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, कोई पॉलिटिकल पार्टी किसी की सगी नहीं होती, सबको अपनी अपनी रोटियां ही सेकनी होती है अल्टीमेटली, ठीक है। वो लोगों के पास आती है अपनी आइडियोलॉजीज लेके, लोग उनको उनकी आइडियोलॉजी के हिसाब से वोट कर देते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया, ये चीज आपको यहाँ पे क्लियर हो गई, ठीक है। सो यहाँ पे हमने देखा कि कांग्रेस ने क्या किया। अब जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग इशू है वो है अयोध्या डिस्प्यूट। और आपको भी पता है ये जो अयोध्या डिस्प्यूट है, जो राम मंदिर से लेके जितने भी ये डिस्प्यूट जो अभी तक चला आ रहा है, वो पूरा डिस्प्यूट क्या है, मतलब उसका थोड़ा सा ब्रीफ मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। लेकिन आपको ये पता है कि इस अयोध्या डिस्प्यूट पे क्या हुआ था, बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स हुई है। इस अयोध्या डिस्प्यूट पे रिलीजन को लेके बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स हुई है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देखेंगे कि रिलीजन को लेके यहाँ पे किस तरीके से चीजें, किस तरीके से यहाँ पे चीजें हुई है। The second development was the order by the Faizabad District Court in February 1986. The court ordered that the Babri Masjid premises be unlocked so that Hindu could offer a prayer at the site which they considered as a temple. A dispute has been going on for many years, for many decades over the mosque known as Babri Masjid at Ayodhya. अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बेसिकली क्या था, 1940 से ये थोड़ा सा डिस्प्यूट चला आ रहा था। ये है बाबरी मस्जिद अयोध्या में, ठीक है, ये मतलब इस तरीके से था बाबरी मस्जिद अयोध्या में, ठीक। अब यहाँ पे क्या चल रहा था, ये डिस्प्यूट बहुत समय से चला आ रहा। अब 1940 में क्या हुआ, मतलब 1940 में जब केस चले गए, कोर्ट्स वगैरह में केस चले गए या सारी चीज़ें ऐसी हो गई, तो यहाँ पे इस मस्जिद को बंद कर दिया गया था, लॉक लगा दिया था। लॉक इसलिए लगा लिया था, बंद इसलिए कर दिया गया था क्योंकि जब कोर्ट में केस चल रहा है तो कोर्ट ने ना इस समुदाय के पक्ष में जजमेंट दिया है, ना दूसरे समुदाय के पक्ष में जजमेंट दिया, किसी के पक्ष में जजमेंट नहीं दिया है, ना कोर्ट ने कुछ बोला है। तो जब तक कोर्ट में चीजें क्लियर नहीं हो जाती है तो हम उस मंदिर को बंद कर देते हैं, ना ही वहां नमाज पढ़ी जाएगी, ना ही वहां प्रेयर की जाएगी, ठीक है। तो हम इस मंदिर को बंद कर देते हैं, जैसे ही कोई जजमेंट आएगा फिर जैसा भी जजमेंट होगा उस जजमेंट का पालन किया जाएगा। अभी कोर्ट में है, कई बार हम देखते हैं, जैसे आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, कोई जमीन से लेके मान लो कोर्ट में विवाद है, मान लो ये जमीन है, अब यहाँ पे कोई बिल्डिंग वगैरह बननी है, अब कोर्ट में केस चले गया, तो जब तक अब वो केस नहीं सुलझ जाता तब तक इस जमीन पर बिल्डिंग नहीं बन सकती है ना।
तो यहाँ पे अब जैसे कोर्ट में केस चले गया तो फिर इस, इस मस्जिद को लॉक कर दिया गया। यहाँ पे ना ही प्रेयर हो रही थी, फिर ना ही नमाज पढ़ी जा रही थी, इस मस्जिद को यहाँ पे लॉक कर दिया गया। सेम जैसा मैंने आपको जमीन का बताया कि जमीन का केस चले जाता है तो उस पर जो भी काम हो रहा होता है वो रुक जाता है जब तक कि जजमेंट ना आए। क्लियर है? इतना अभी आपको यहां तक समझ में आया है। अब थोड़ा सा पेशेंस रखो यहाँ पे। The Babri Masjid was a 16th century mosque in Ayodhya and was built by Mir Baqi the under the Mughal Emperor Babur. ठीक है, ये जो बाबर का टाइम था उसके कुछ मिलिट्री कमांडर थे मीर बाकी, उनके द्वारा ये बनाया गया था बाबरी मस्जिद सिक्सटीन सेंचुरी में। ये हो गई बाबरी मस्जिद की थोड़ी सी history. Some Hindu believe that it was built after demolishing a temple for Lord Rama in which, in which in what it is believed to be his birthplace. The dispute took form the court case and has continued for many decades. अब यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे हिंदुओं का मानना था, कुछ हिंदुओं का मानना था कि ये जो मस्जिद है, ये मस्जिद जो राम भगवान का जो मंदिर था, जो लॉर्ड राम का जो मंदिर था, उस लॉर्ड राम के मंदिर को गिरा के और वहां पे फिर मस्जिद बनाया है। जब मुगल आए थे भारत में रूल करने तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने टेम्पल्स को गिराया और वहां पे उन्होंने मस्जिद बनाया। ठीक है, तो वैसे ही कुछ हिंदुओं का मानना था कि यहाँ पे लॉर्ड राम का मंदिर था, यहाँ पे लॉर्ड राम का जन्म हुआ है और ये उनका मंदिर था और यहाँ पे उस मंदिर को गिरा के यहाँ पे मस्जिद बनाया गया। तो यहाँ पे हिंदू कम्युनिटी जो थी उनकी आस्था की बात थी और यहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी की भी आस्था की एक तरीके से बात कह लो, क्योंकि वहाँ पे मस्जिद है। तो अब दोनों कम्युनिटी की वहाँ पे भैया अच्छी, मतलब दोनों कम्युनिटी की बिल्कुल आस्था जुड़ी होगी, एक का मस्जिद है एक का मंदिर है, मतलब दोनों के ही अपने अपने धर्म स्थान है वहाँ पे। ठीक, ये चीज आपको यहाँ पे क्लियर हुई। In the late nineteen forties the In the late 1940s, the mosque was locked up as a matter was with the court. हम वही देखते हैं 1940s के आसपास क्या होता है, इस मॉस्क को लॉक कर दिया जाता है। क्यों लॉक किया जाता है कि मैटर कोर्ट में है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे ये जो फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उन्होंने 1986 में क्या बोल दिया कि इस मॉस्क के ताले खोल दिए जाएं। ताले इसलिए खोल दिए जाएं क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे पहले मंदिर था और यहाँ पे जो हिंदू समुदाय है वो अपनी प्रेयर करेंगे। ठीक, तो अब आप ये सोचो कि जो 1940 से जो चीजें चली आ रही, जो 1940 से जो चीज बन थी, 1940 के आसपास से जो चीज बन थी, अचानक से बोल दिया जाए कि उसका द्वार खोलो क्योंकि वहां पे एक समुदाय को वहां पे प्रेयर करनी है क्योंकि वहां पे पहले मंदिर था। ठीक, तो जब ऐसी सिचुएशन होगी तो आप खुद सोचो कि वहां पे कैसी हालत हो जाएगी, मतलब आपको पता है कैसा कम्युनल वायलेंस हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जजमेंट एक उसके फेवर में था, मतलब एक कम्युनिटी, एक हिंदूज के फेवर में था, एक कम्युनिटी के फेवर में था और दूसरी कम्युनिटी that is Muslims, उनको इस चीज से आहत पहुंची। तो एक तरीके से पूरा हम हमने देखा कि कम्युनल वॉयलेंस वाली सिचुएशन इरप्ट हो जाती है, कहीं ना कहीं पूरा कम्युनल वॉयलेंस वाली चीजें स्टार्ट हो जाती हैं। As soon as the locks of Babri Masjid were opened, mobilization begins on both the side. Many Hindu and Muslim organization try to mobilize their community on this question.
Suddenly, this local dispute became a, became a major national question, led to communal tension. अब यहाँ पे क्या हुआ है देखो, अब जैसे ही बाबरी मस्जिद के गेट खुले तो हिंदूज पहुंचे, मुस्लिम्स भी पहुंचे। अब जब मुस्लिम्स पहुंचे तो उन मुस्लिम्स ने बोला कि हिंदू और आ रहे हैं, फिर और हिंदू ने बोला कि और मुस्लिम्स आ रहे हैं। तो ऐसे करके ये जो लोकल इशू था ये एक तो नेशनल इशू बन गया, क्योंकि यहाँ पे लॉर्ड राम की बात थी और मुस्लिम्स के लिए भी उनके मॉस्क्यू की बात थी, ठीक है। सो यहाँ पे दोनों तरफ से बात थी कि तो एकदम से पूरा नेशनल इशू बन गया। पूरा पहले अयोध्या में वैसा पूरा सिनेरियो हुआ, पूरे हिंदूज वहां पे पहुंच गए, पूरे मुस्लिम्स वहां पे पहुंच गए, फिर और न्यूज ने बात फैलाई, फिर जगह जगह एक तरीके से हम देखें तो कम्युनल टेंशन्स बढ़ने लग गए। The BJP made this issue its major electoral and political plank. Along with other organizations like RSS and Vishwa Hindu Parishad, it convened a series of symbolic and mobilization programs. This large-scale mobilization led to surcharged atmosphere and many instances of communal violence. The BJP, in order to generate a public support, took a massive march called a Rath Yatra from Somnath in Gujarat to Ayodhya in UP. अब बीजेपी ने क्या किया, बीजेपी ने इस इशू को इलेक्टोरल इशू बना दिया, एक पूरा का पूरा एक इलेक्टोरल सिंबॉलिक सारी चीज़ें दे दी। और बीजेपी को कौन सपोर्ट कर रहा था पीछे से, मतलब बीजेपी को एक तरीके से और लोगों को कौन मोबिलाइज कर रहे थे, आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद ने और बीजेपी ने मिलकर लोगों को ऐसे इन्फ्लुएंस किया, उन्होंने मोबिलाइज करने की कोशिश की कि हम मंदिर वहीं बनाएंगे, ठीक है। ये उन्होंने पूरा ऐसा करके सारी चीज़ें स्टार्ट की वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा बीजेपी ने एक इलेक्टोरल फॉर्म में लेके आ गए। साथ ही साथ बीजेपी ने क्या किया, रथ यात्रा निकाली सोमनाथ से लेके गुजरात तक उन्होंने कि हम मंदिर बनाएंगे, लोगों को मोबिलाइज करते गए, लोगों को बताते रहे कि वहाँ राम भगवान का जन्म हुआ था तो वहाँ मंदिर होना चाहिए, ये सारी चीज़ें। अब देखो इस डिबेट में नहीं जाना है यहाँ पे, देखो ये रिलीजियस वाली चीज़ें हैं और इस चीज़ को अभी आपको अब मतलब कई लोग बहुत एकदम से हम ऐसे आहत हो जाते हैं ना, तो सर वहाँ पे मंदिर ही तो बनना चाहिए, तो सर वहाँ पे तो गलत हुआ। आपको उस चीज़ में नहीं जाना है। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि कैसे पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस हुआ, recent development in Indian politics. हम ये बात कर रहे हैं कि इंडियन पॉलिटिक्स ने इस इशू पे क्या किया। मैं अपने ओपिनियन नहीं बता रहा हूं और आपके ओपिनियन भी यहाँ पे मैटर नहीं कर रहा है, ना मेरा ओपिनियन मैटर कर रहा है, ना आपका ओपिनियन मैटर कर रहा है, ना ये कि सर जन्म हुआ नहीं हुआ, क्या हुआ, मंदिर बनना चाहिए, मस्जिद गलत गिराया, जो भी है, हम उस डिबेट में नहीं जा रहे। हम बात कर रहे हैं जो ऑलरेडी हो चुका है, हम उस पर बात कर रहे हैं, मतलब ऑलरेडी उसके ऊपर, मतलब हिस्ट्री में जाके हम चीज़ों को बात कर रहे हैं, जो चीज़ें ऑलरेडी हो चुकी है 1986 में, हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। सो यहाँ मेरे पर्सनल ओपिनियन नहीं है और ना ही आपके पर्सनल ओपिनियन यहाँ पे मैटर करेंगे। यहाँ मैटर कर रहा है कि आपकी बुक क्या कह रही है, आपकी बुक एनसीईआरटी क्या कह रही है और उस समय पे चीज़ें कैसे हुई थी, ठीक है।
तो इस चीज़ को ध्यान रखना क्योंकि आप लोग कई बार बहुत ज़्यादा हर्ट भी हो जाते हैं सेंटिमेंट से। सो ये सारी चीज़ें हमें एकदम से देखने को मिली थी। Demolition and after. In December 1992, organization supporting the construction of temple had organized a Kar Seva, meaning voluntary service by devotees for building the Ram temple. अब 1992 में राम मंदिर की बात हो गई कि बनना चाहिए, जब फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने बोल दिया कि नहीं गेट खोलो, वहाँ पे मंदिर था, वो लोग हाथ जोड़ेंगे, जो हिंदूज कम्युनिटी है वो वहाँ पे प्रेयर करेंगे, तो राम मंदिर बनने की बारी आई, ठीक है। उत्तर प्रदेश में भी बीजेपी की सरकार बन गई। उस समय जब ये बाबरी मस्जिद का डिमोलिशन हुआ था तो उस समय वहाँ पे बीजेपी की ही सरकार थी, तो वहाँ पे बीजेपी की सरकार थी तो उन्होंने पूरा सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज की कि वहाँ पे मंदिर बनेगा। फिर एक कर सेवा करके चीज़ें आई कि वॉलंटरी सर्विस फॉर डिवोटीज़, मतलब लोग वॉलंटरी सर्विस करते हैं ना कि मंदिर बनाएंगे, लोगों को जागरूक कर रहे हैं, किसी को खाना खिला रहे हैं, ये उन्होंने सारी चीज़ें स्टार्ट की ताकि लोगों को हम मोबिलाइज कर सकें। The situation had become tense all over country and especially at Ayodhya. The Supreme Court had ordered the state government to take care the disputed site will not have to be endangered. अब जो सिचुएशन थी वो टेंस बन गई, दोनों कम्युनिटीज की भावना थी और सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट गवर्नमेंट से कहा, जो कि बीजेपी की सरकार थी, कि आपका दायित्व ये है या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वहाँ पे सिचुएशन खराब नहीं हो, आप लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करके रखिए, वहाँ पे चीज़ें बिगड़नी नहीं चाहिए, वहाँ पे उस डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर को भी वैसे ही छोड़ दो, उस पर हम लोग सुनवाई करेंगे, बाद में देखेंगे, फिलहाल आप लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन करने का काम करो। However, thousands of people gathered from all over the country at Ayodhya on 6 December 1992 and demolished the mosque. This news, this news led to the clashes between Hindus and Muslims in many parts of the country. 6 दिसंबर 1992 को उन्होंने मॉस्क को डिमोलिश कर दिया, सारे, बहुत सारे लोग वहाँ पे पहुँच गए। ये आप इमेज है, आप गूगल्स पे भी सर्च कर सकते हैं, ऐसी इमेजेस हैं। वो लोग मतलब उन्होंने वहाँ पे मॉस्क को डिमोलिश कर दिया, उसके स्ट्रक्चर को आहत पहुँचाया, ठीक है। और सारे लोग मतलब इन ये लोग पहुंचे कैसे, इन यहाँ पे कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स का तो हाथ होगा, मतलब लोग के पास इत, मतलब ये इस कदर तो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं बिगड़ सकती है। यहाँ पे एक तो पॉलिटिकल पार्टीज का भी रोल है। अब कुछ पॉलिटिकल पार्टी सामने से आके बोल देती है, लेकिन कुछ पॉलिटिकल पार्टी अंदर अंदर खेल करती है, वो लोगों के सामने नहीं आती। दोनों तरह की बात होती है। तो जो सामने आती है वो हमें पता चल जाता है, लेकिन कुछ अंदर अंदर भी खेल चलते हैं। पॉलिटिकल पार्टी इतनी दूध की धुली नहीं होती है, सारी पॉलिटिकल पार्टी कहीं ना कहीं अपनी ही रोटियां सेक रही होती है। तो ये एक हमारे इंडियन पॉलिटिक्स में, एक हमारी इंडियन हिस्ट्री में देखते हैं कि कुछ ऐसी घटनाएं घटी। The violence in Mumbai erupted again in January 1993 and continued for over 2 weeks. ठीक है, 1992 में ये हुआ, फिर मुंबई वगैरह में वॉयलेंस हुआ, पूरे देश में वॉयलेंस होने लग गए, कर्फ्यूज वगैरह लग गए। जब ये पूरा, ये सारी घटनाएं घटी तो पूरे देश में एक तरीके से आप देखो कि लॉ एंड लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बिगड़ गई।
The events at Ayodhya lead to a series of other development. The state government with BJP as a ruling party was dismissed by the center. Along with that, the other state where the BJP was in power were put under the president rule. A case was filed against the Chief Minister of Uttar Pradesh was registered in Supreme Court for the contempt of court since he had given an undertaking that the dispute structure will be protected. अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे अब मैंने बताया था कि राज्य में उत्तर प्रदेश में उस समय बीजेपी की सरकार थी, उस समय के चीफ मिनिस्टर थे कल्याण सिंह, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हुआ, अब जैसे ये घटना घटी, जैसे ये पूरी घटना यहाँ पे घटी, तो इस घटना के बाद में क्या होता है, इस घटना के बाद में होता है कि जो केंद्र सरकार होती है वो सबसे पहले वहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगा देती है उत्तर प्रदेश में। और केंद्र सरकार एक काम और करती कि जहां जहां बीजेपी की सरकारें थी वहां वहां प्रेसिडेंट रूल लगा देती है, वहां वहां उन सरकारों को गिरा के पूरा का पूरा प्रेसिडेंट रूल रख जाता है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के साथ में सुप्रीम कोर्ट में केस चल जाता है। केस किस बिहाफ पे जाता है, केस जाता है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के उस पे। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मतलब क्या है कि आपने कोर्ट की आज्ञा का पालन नहीं किया। उस समय के मुख्यमंत्री ने, that is Kalyan Singh ने क्या बोला था, सुप्रीम कोर्ट ने उनसे बोला था कि आपको लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मेंटेन करनी है। तो उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट में अंडरटेकिंग दी कि मैं लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मेंटेन करूंगा, पुलिस फोर्सेज वगैरह वहां तैनात रहेगी, लेकिन आपने लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मेंटेन नहीं की। इसका मतलब ये हुआ कि जो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है, जो सुप्रीम कोर्ट ने बात कही, आपने सुप्रीम कोर्ट की बात की अवमानना की है, आपने सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानी है, तो आपने कोर्ट को डिसरिस्पेक्ट किया है और इसके बिहाफ पे आपके कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, आपने कोर्ट को डिसरिस्पेक्ट किया है, आपने कोर्ट की अवमानना की है, तो इसके लिए केस आपके ऊपर चलाया जाएगा कि कोर्ट ने जो आपको ऑर्डर दिया था वो कोर्ट, वो ऑर्डर आपने पूरा नहीं किया है। The BJP officially expressed regret over the happenings at Ayodhya. The central government appointed a commission to investigate into the circumstances leading to demolition of mosque. यहाँ पे बीजेपी का जो ऑफिशियल जो बयान होते हैं, ऑफिशियली उन्होंने बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि ये बड़ी दुखद घटना है, ये चीज़ें नहीं होनी थी। और ऊपर जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कमीशन बनाया, कमीशन में उन्होंने पूरी जांच बैठाई कि ये डिमोलिशन क्यों हुआ है, क्या था इसके पीछे कि क्या राज है, तो उन्होंने वो सारी चीज़ें लगाई। Most political party condemned the demolition and declared that this was the against the principle of secularism. बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने वही इसको क्रिटिसाइज किया कि ये Secularism के प्रिंसिपल के अगेंस्ट है। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया। अब यहाँ पे हमने क्या देखा था, बीजेपी और कांग्रेस की ये वाली बात हमने देख ली थी। तो इसके बाद में जो एक क्विक रिवीजन करते हैं, कौन से केसेस आए थे। शाहबानो केस में हमने देखा कि शाहबानो केस में कांग्रेस ने माइनॉरिटी पॉलिटिक्स खेली, शाहबानो केस।
फिर अयोध्या डिस्प्यूट, ठीक है, अयोध्या डिस्प्यूट में हम देखते हैं कि यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना रोल किया एंड स्पेशली यहाँ पे जो हम देखते हैं यहाँ पे बीजेपी का रोल ज़्यादा लाइमलाइट में रहा और यहाँ कांग्रेस का रोल ज़्यादा लाइमलाइट में रहा। तो ये दो इश्यूज थे जिन्होंने कहीं ना कहीं हमारे पॉलिटिक्स में रिलीजन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल लेके आ गए और रिलीजन वाला फैक्टर बहुत ज़्यादा यहाँ पे इन्फ्लुएंस होने लग गया। क्लियर है? ये चीज़ आपको यहाँ तक समझ में आ गई है, ये चीज़ आपको यहाँ समझ में आ गई। अयोध्या डिस्प्यूट में क्या हुआ था, 1940 से क्या हो रहा था, 1940s के आसपास से केस चल रहे थे, तो उस डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर को लॉक करके रख दिया था, ठीक है, उस डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर पे ताला लगा दिया था कि वहां ना मुस्लिम प्रेयर करेंगे ना हिंदूज प्रेयर करेंगे। लेकिन 1986 में फैजाबाद की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने बोला कि वहां पे मंदिर था और वहां पे मतलब वहां पे ताला खोल दिया जाए ताकि हिंदूज प्रेयर कर सके। अब जब ऐसा हुआ तो मुस्लिम कम्युनिटी को आहत पहुंची, तो इस तरीके से कम्युनल वायलेंस इरप्ट हो गया और हर पॉलिटिकल पार्टी अपने कम्युनिटी के लोगों को मोबिलाइज कर रही थी। कोई हिंदुत्व पॉलिटिक्स खेल रही थी, कोई माइनॉरिटी पॉलिटिक्स खेल रही थी, तो सब लोग अपने उसको मोबिलाइज कर रही थी और क्लैश होने लग गया। क्लियर है? ये चीज़ आपको समझ में आई। फिर बीजेपी ने अपने चुनाव प्रचार में मंदिर की बहुत ज़्यादा बात कही, तो वहां से उन्होंने मंदिर के नाम पे लोगों को बहुत ज़्यादा मोबिलाइज किया। साथ ही साथ जब ये मस्जिद का डिमोलिशन हुआ तो वहां पे क्या हुआ था, जो ऊपर केंद्र सरकार थी उन्होंने राज्य सरकार को हटाया, वहां प्रेसिडेंट रूल लगा दिया और सिर्फ उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे देश में जहां जहां बीजेपी की सरकार थी उन सारी सरकार को गिरा के वहां पे प्रेसिडेंट रूल लगा दिया। सो ये पूरा अब तक का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, ये अब तक की पूरी पॉलिटिकल हैपनिंग्स मैंने आपको समझा दी है कि अब तक चीजें यहाँ पे कैसे हुई है। अब यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन है, लाइक इंडिया के Secularism को लेके क्वेश्चंस, ठीक है। This lead to a serious debate over a secularism and posed a kind of question our country faced immediately after the partition. Was India going to be a country where majority religious community dominated over the minorities? यहाँ पे वही वाले सवाल पे ले आ ले जाते हैं, पार्टीशंस की याद दिला देते हैं, पार्टीशन की याद आ जाती है कि वहाँ पे ऑलरेडी देखो कि मतलब इंडिया का एक हिस्सा जो कि पाकिस्तान बन गया, वहाँ पे ऑलरेडी मतलब एक रिलीजन का उस समय बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था। सो क्या इंडिया कुछ ऐसा होने वाला है कि जो मेजॉरिटी रिलीजियस कम्युनिटी है वो माइनॉरिटीज़ के ऊपर डोमिनेट करेगी? और जब देश आज़ाद हुआ था पता है, तब जो वेस्ट की जो कंट्रीज थी वो बहुत न्यूयॉर्क टाइम्स और इन सब में पता है बहुत सारे आर्टिकल्स आते थे कि इंडिया अपने आप को कैसे सस्टेन करेगा। इंडिया बोल रहा है हम डेमोक्रेसी ले आएंगे, इंडिया बोल रहा है हम Secularism की बात करेंगे, लेकिन ये इम्प्रैक्टिकल चीज़ें इंडिया में ये हो ही नहीं सकता, अलग अलग धर्म के लोग हैं और खासकर यहाँ एजुकेशन नहीं है, लोग तो धर्म के नाम से यूं भड़कते हैं, तो यहाँ पे चीज़ें कैसे संभलेगी। मतलब इंडिया के ऊपर हंसते थे कि ये कंट्री तो बिखर जाएगी, ये कंट्री तो बीस साल तक नहीं टिक पाएगी। फिर ये जब इंसिडेंट हुआ तो फिर पूरे वर्ल्ड में एक हेडलाइन बन गया कि इंडिया में कोई Secularism नहीं है, इंडिया में ये दोनों जाति के लोग लड़ लेंगे, यहाँ पे सिचुएशन बहुत खतरनाक हो जाएगी, लोग एक दूसरे को मार देंगे, इंडिया का फिर पार्टीशन हो जाएगा, फिर डिवाइड, मतलब तमाम तरीके के बकवास से बकवास आर्टिकल और मतलब सारी चीज़ें इंडिया की इमेज पूरे वर्ल्ड के सामने बहुत बुरी तरीके से प्रोजेक्ट की गई। और world India continue to offer equal protection of law and equal citizenship right to all Indians irrespective of their religion. During this time, there, there has been also a debate about using religious sentiments for electoral purposes. फिर वही डिबेट थी कि क्या इंडिया डिवाइड हो जाएगा या इंडिया में वैसा का वैसा ही रहेगा, इंडिया लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन संभाल लेगा। साथ ही साथ एक और डिबेट स्टार्ट हो गई कि इलेक्शन में रिलीजन का क्या रोल है। एक समय ऐसा था जब देश आज़ाद हुआ तब रिलीजन का रोल नहीं था इलेक्शन में, लेकिन 1986 तक आते हैं, 1990s के आते हैं रिलीजन का रोल बहुत बड़ा हो गया है, इनफैक्ट आज भी है। तो ये एक बहुत बड़ी डिबेट आई कि अब रिलीजन का कितना बड़ा रोल है हमारे देश की पॉलिटिक्स में। हमारे देश में अगर वोट मांगना है तो पॉलिटिकल पार्टीज के लिए रिलीजन का कितना बड़ा रोल है, ये सारी चीजें सामने आने लग गई। India's democratic politics is based on the premise that all religious community enjoy freedom that they may enjoy any party, that they may join any party and there will be no community based political parties. अगर हम देखें तो इंडिया की डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स यही कहती है कि हर इंसान को आज़ादी है, वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज को ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज रिलीजन के बाद रिलीजन को लेके डिवाइड नहीं करेगी, कम्युनिटी बेस्ड पॉलिटिक्स नहीं होगी कि हम इस कम्युनिटी के हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें अगर हम आज के टाइम में देखें तो सारी चीज़ें होती है। कास्ट के नाम पे भी पॉलिटिक्स होती है, ठीक है, रिलीजन के नाम पे भी पॉलिटिक्स होती है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें नेशनलिज्म के नाम पे पॉलिटिक्स होती है। तो पॉलिटिक्स तो आजकल हर एंगल में घूम गई और सारी पॉलिटिकल पार्टी जितनी की जितनी, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, जितनी की जितनी है सारी पॉलिटिकल पार्टी कहीं ना कहीं अपनी अपनी पॉलिटिक्स, कहीं ना कहीं अपनी दाल रोटी के बारे में सोचते हैं। In February March 2002, similar violence broke out against Muslims in Gujarat. Many violence against the minority community and violence between the two communities is a threat to democracy. वही वाली बात है कि अगर दो कम्युनिटी, इन दोनों कम्युनिटीज के बीच में अगर वायलेंस होगा तो ये कहीं ना कहीं हमारी डेमोक्रेसी के लिए थ्रेट है। साथ ही साथ 2002 में एक और हमें वायलेंस देखने को मिला, दैट इज गुजरात रॉयट्स, जिसको कि हम गोधरा कांड भी कहते हैं, ठीक है। गोधरा में जो रॉयट्स हुए थे, जो दंगे हुए थे, एक वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है हमारे इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम का। In February March 2002, large scale violence takes place in Gujarat. The immediate provocation for this violence was an incident that took place at station called Godhra. A bogie of train was returning from Ayodhya and was full of kar se, kar sevaks was set on fire. ठीक है, kar sevaks was set on fire. अब जो ये कर सेवक्स जो थे, मैंने आपको बताया था, अभी हमारी बात हुई, तो एक ट्रेन आ रही थी अयोध्या से, तो एक ट्रेन का जो बोगी होती, जो एक डब्बा होता है, उसमें ये सारे कर सेवक्स थे, ठीक है, और उसमें और उस डब्बे को, उस बोगी को जला दिया गया, ठीक है। उसमें 57 पीपल थे और वो 57 पीपल मर गए, मतलब उस बोगी को जला दिया गया और वो 57 पीपल्स वहीं पे मर गए, ठीक है। सस्पेक्टिंग, फिर लोगों को लगा कि यहाँ पे मुस्लिम्स का हाथ है। पॉलिटिकल पार्टीज ने भी ऐसा प्रोजेक्ट किया क्योंकि उसमें सारे हिंदूज थे। एक तो मंदिर वाला इशू चल ही रहा था, मंदिर से रिलेटेड ये लोग अयोध्या से आ रहे थे वापस गुजरात, तो उस बोगी को पूरे को जला दिया। तो बात ये पहुंची, र्यूमर्स ये पहुंचे कि उसको जलाने वाला कोई मुस्लिम सी होगा या मुस्लिम कम्युनिटी होगी। तो वहां पे फिर पूरे स्टेट में वॉयलेंस हो गया, हिंदूज मुस्लिम्स को मारने लग गए, मुस्लिम्स हिंदूज को मारने लग गए, जिसमें कि जिसमें कि सबसे ज़्यादा आहत इस बार माइनॉरिटी कम्युनिटी को हुआ, दैट इज मुस्लिम कम्युनिटी को हुआ। उनके बाद में हम कुछ इस तरीके की पिक्चर हमें गुजरात में देखने को मिल रही थी, लोगों के घर जला दिए गए, बस वगैरह, मतलब गुजरात में उस समय स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी, ठीक है। 57 people died in that fire, suspect, suspecting the hands of Muslims in setting fire to the bogie. Large scale violence against Muslims began in many parts of Gujarat from next day. The violence continued for almost a whole month. Nearly 100 person, mostly Muslims, were killed in nearly 1100 persons, mostly Muslims were killed in this violence. ठीक है, फिर ये 1100 लोग मारे गए, 1100 लगभग लगभग, जिसमें कि मोस्टली हम कहेंगे कि मुस्लिम लोगों की हत्या हत्या हो गई। इसमें ये फिगर तो वो है जो गवर्नमेंट देती है, गवर्नमेंट के अलावा आपको पता है गवर्नमेंट के फिगर्स कभी सही नहीं होते, गवर्नमेंट के फिगर्स हमेशा कम होते हैं, बाकी ये फिगर ज़्यादा होगा। और पूरे राज्य में ऐसी हालत हो गई और इसकी कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं हम देखें तो नेशनल लेवल पे भी इस चीज़ों को इम्पैक्ट किया। तो हमने क्या देखा, हमने अब तक ये सारी चीज़ें समझी। अगर इन सारी चीज़ों को अगर हम तोड़े मरोड़ें तो इन सारी चीज़ों से हमें ये पता चला कि नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद से रिलीजन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने लग गया। ऐसे बहुत सारे दंगे होने लगे, कुछ उत्तर प्रदेश में हुए, कुछ गुजरात में हुए, कहीं और राज्य में भी हुए। ऐसा नहीं कि सिर्फ यहीं दंगे हुए, हर राज्य में दंगे होने लग गए। तो रिलीजन के बेसिस पे पॉलिटिकल पार्टीज सामने आने लग गई, इलेक्शन में रिलीजन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने लग गया। The National Human Rights Commission criticized the Gujarat government role in failing to control violence, provide relief to the victims and prosecute the perpetrators of this violence. ठीक है, यहाँ पे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने इसको क्रिटिसाइज किया, उन्होंने लोगों को आश्वासन दिया और उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया कि आप क्या कर रहे थे, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन आपके स्टेट में खराब हो गई। The Election Commission of India ordered the assembly election to be postponed. Instances like Gujarat alert us to dangers involved in using religious sentiments for political purpose. This poses a threat to democratic politics. और उस समय इलेक्शंस वगैरह होने थे तो उस इलेक्शन को पोस्टपोन किया। साथ ही साथ ये एग्जाम्पल क्या दिखाते हैं, जैसे गुजरात रॉयट्स है वगैरह, ये एग्जाम्पल्स क्या दिखाते हैं कि अगर हम लोग रिलीजन को लेके आएंगे पॉलिटिक्स में तो अल्टीमेटली सभी को नुकसान है, डेवलपमेंट भी नहीं होगा। डेवलपमेंट इन द सेंस ऐसे आप बिल्डिंग, कार, बस जलाओगे तो क्या होगा। साथ ही साथ हर कम्युनिटी को नुकसान है और जो हम आगे बढ़ रहे हैं वो कहीं ना कहीं वो कहीं ना कहीं गलत होगा। सो, ये हमने देखा कि रिलीजन कैसे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने लग गया हमारी पॉलिटिक्स में, साथ ही साथ पॉलिटिकल पार्टीज अपनी रोजी रोटी के लिए कैसे कैसे दाव पेच इस्तेमाल करने लग गई और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इससे नहीं बची है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इससे नहीं बची है। हर पॉलिटिकल पार्टी कहीं ना कहीं अपनी दाल रोटी के बारे में ज़रूर सोचती है। हालांकि लेकिन अब एक अच्छी बात कहें, यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टी को अपने आप में इंप्रूव करने की ज़रूरत है, इलेक्शन कमीशन को और स्ट्रिंजेंट मेजर इंश्योर करने की ज़रूरत है। यहाँ पे इलेक्शन कमीशन को भी ध्यान रखना चाहिए इलेक्शन के दौरान, साथ ही साथ पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी ध्यान रखना चाहिए, उनको अपने आप में रिफॉर्म करना चाहिए। लेकिन तो भी एक अच्छी बात अगर ऐसे कहें तो हम देखते हैं कि इंडियन पॉलिटिक्स में कितने उतार चढ़ावा है, इंडिया के डेवलपमेंट में कितने उतार चढ़ावा है। हमने बहुत सारी चीज़ें देखी, हमने इमरजेंसी वाली भी चीज़ देखी, तो हमने ये रिलीजन वाली चीज़ भी देखी, तो हमने और भी मंडल कमीशन कास्ट वाली चीज़ भी देखी, लेकिन फिर भी इंडिया सबको साथ में लेके सबका डेवलपमेंट होते हुए हम बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं। नो डाउट बहुत प्रॉब्लम्स आए, बहुत है, आज भी है, लेकिन जो हम बोलते हैं ना यूनिटी इन डाइवर्सिटी वाली चीज़ें, वो है हमें। जो ये लेटर्स आ रहे थे, जो ये न्यूज़ आर्टिकल छप रहे थे कि इंडिया डिवाइड हो जाएगा, इंडिया के बहुत सारे टुकड़े होंगे, ये सारी चीज़ें फेल हो गई। इंडिया अपने आप को एक साथ में हम सब लोगों ने बहुत अच्छे से इस पे काम किया और हमारे में वाकई में हम बोलते हैं ना कि क्लैश हो सकता है, लेकिन वही है कि वो मनभेद नहीं होगा, मतभेद हो सकता है, मनभेद नहीं होता है। अल्टीमेटली हम लोगों में वो बात है कि हम साथ में सब घुल मिल के रह ही लेते हैं। ठीक है, आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी। आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि पॉलिटिकल पार्टीज़ का क्या रोल रहा है रिलीजन को लेके। ठीक, सो Magnet Brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से तो एक्सेस कर ही सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं, तो उसका सोल्यूशन भी Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains डॉट कॉम लिखिए और सर्च पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके की स्क्रीन आपको नजर आएगी। नीचे दिया गया होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, यहाँ क्लास केजी से लेके class 12 तक मेंशन है, साथ ही साथ N T S C, olympiad, N C E R T exemplar, सारी चीज़ें आपको Magnet Brains पर ही अवेलेबल मिल जाएंगी। सपोज कीजिए कि आप class 12 क्लिक करते हैं, तो जैसे ही आप class 12 क्लिक करेंगे, class 12 पे class 12 के जितने भी सब्जेक्ट्स के वीडियोज़ हैं वो सभी आपको स्क्रीन पर नजर आ जाएंगे। अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं तो यहाँ पे आपको class 12, class 12 का political science नजर आएगा। जैसे ही आप class 12 के political science पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे class 12 के political science के हर सब्जेक्ट्स के वीडियोस आपको नजर आएंगे और ये वीडियोस आपके चैप्टर वाइज अरेंज होंगे, चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज अरेंज होंगे according to your NCERT book. So it is up to you, अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पा रहे हैं तो आप वेबसाइट के माध्यम से अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहां पे क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। सो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए अपने स्कूल में, कॉलेजेस में, ट्यूशन्स में, भाई बहनों को बताइए।
साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।